All right, good evening, good evening, good evening, good evening. कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई में मस्त होंगे। काउंटिंग, figure counting का फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था और उसमें हम लोगों ने देखा था ट्रायंगल। आज हम लोग पढ़ेंगे स्क्वायर और रेक्टेंगल और आज हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने सभी मित्र मित्राणियों, भाई बंधुओं को। चलिए तो स्टार्ट किया जाए। अब मैं क्वेश्चन देता जाऊंगा और आप लोग जल्दी जल्दी आंसर बताते जाएंगे। इस क्वेश्चन से पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि इस फिगर में कितने स्क्वायर होंगे तो आपका आंसर होगा सर फाइव। वन टू थ्री फोर, फोर ये हैं and fifth one is this, पांचवा ये वाला बड़ा वाला, तो यहाँ कितने हो जाएंगे five square. Number of squares मैं पूछ रहा हूँ। अब इस फिगर में नंबर ऑफ स्क्वायर कितने होंगे, तो जब number of row and number of column same होता है देन हम क्या करते हैं, एक चीज याद रखना है आपको, जब number of row and number of column same होगा, देखिए वन टू थ्री इधर से भी है, वन टू थ्री इधर से भी है, तो वन टू और थ्री क्या करना है, इनका सभी का स्क्वायर करके सम कर देना है, बस वही हमारा आंसर होगा। तो one plus four plus nine is nothing but fourteen, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा फोर्टीन। इज दिस क्लियर और नॉट? ठीक है, समझ में आ गया सभी को। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट फिगर की तरफ। इसका जल्दी से आंसर बताइए। तो ये चारों तरफ, दोनों तरफ से कितना है, one two three four, four by four का है, तो फोर बाई फोर का क्या करना है, बस हमें one two three four, one square plus two square plus three square plus four square, इनको सबको जोड़ दीजिए। सिक्सटीन फोर ट्वेंटी, नाइन वन टेन, यानी कि थर्टी हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर कितना हो गया, थर्टी। ठीक है, नेक्स्ट। अब जब number of row and number of column same ना हो तब हम क्या करते हैं, तब रो और कॉलम दोनों में नंबरिंग कर लीजिए, one two three four, one two and three. ये फोर बाई थ्री की मैट्रिक्स है, आपको पता होगा कितने की है, फोर बाई थ्री की मैट्रिक्स है। तो फोर बाई थ्री प्लस दोनों तरफ एक एक नंबर कम करिए, three by two plus two by one, तो ये कितना हो जाएगा, twelve plus six plus two, twenty इसका आंसर हो जाएगा। कितने स्क्वायर हो जाएंगे, ट्वेंटी। इसका आंसर जल्दी से सभी लोग बताएं। One two three four five six और ये one two three, six by three का है। ये प्रोसेस हमें कब लगाना है, जब number of row and number of column same नहीं होंगे तब हमें इस प्रोसेस से क्वेश्चन लगाना है। ठीक है, ट्वेंटी। चलो इसमें बताओ, सिक्स बाई थ्री का है, सिक्स बाई थ्री प्लस दोनों तरफ एक एक नंबर कम कर दीजिए, फाइव बाई टू, फिर दोनों तरफ एक एक कम करिए, फोर बाई वन, और जब तक वन आ जाए तभी तक हमें मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि नेक्स्ट आगे भी मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं, थ्री मल्टीप्लाई बाई जीरो भी कर सकते हैं, बट वो जीरो ही हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है उसका। तो सिक्स थ्री जा eighteen plus ten plus four, eighteen plus ten twenty eight और plus four thirty two, thirty two हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है। थर्टी सेवन शुभम मिश्रा, गलत है बेटा आपका आंसर। चलो नेक्स्ट, इस फिगर में बताइए कितने होंगे क्वेश्चन नंबर फाइव में। How many squares are there in this given figure, जल्दी से बताइए। तो देखिए अगर एक हमारे पास ऐसा होता तो हमारा आंसर होता फाइव, दो हैं तब आप आंसर दे देंगे टेन, बट टेन आंसर नहीं होगा। देखिए फाइव इसका और फाइव इसका, यहां तो हो गए टेन। एक हमारे पास कॉमन वाला फिगर आ रहा है, इस एक को हमें माइनस करना पड़ेगा, तो टेन माइनस वन नाइन हमारा आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा? नाइन हमारा आंसर हो जाएगा। अच्छा सेम ऐसे ही अगर यहां पूछा जाए आपसे, ये फिगर बढ़ा दिए जाएं, ऐसा कुछ फिगर आ जाए, तो जितने हमारी सीढ़ियां दिखाई दे रही हैं उससे एक कम, जितने फिगर यहां दिखाई दे रहे हैं उससे एक कम कॉमन होता है। जैसे देखो इधर ध्यान से, वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव तो होंगे ही, और एक दो तीन चार, चार हमारे फिगर कैसे हैं? कॉमन वाले फिगर हैं, तो ये चार इसमें माइनस कर दीजिए, फोर इसमें माइनस कर दीजिए, then our answer is twenty one. Clear? सभी लोग दे रहे हैं आंसर कि नहीं? अच्छा अगर इस फिगर में मैं आपसे पूछूं कि आंसर क्या होगा तो जल्दी से बताइए यहां पर आंसर क्या होगा हमारा। तो जब भी आपको मकड़ी के जाले की तरह मिले, अच्छा जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है वो सब लोग द reasoning सर्कल और ssc योद्धा SSC अंडर स्कोर योद्धा, ये दो टेलीग्राम चैनल हैं, इनमें से किसी को ज्वाइन कर लीजिए। डेली आपको यहाँ पर मैं जो प्रैक्टिस करवाऊंगा, जो क्वेश्चन करवाऊंगा, वो पीडीएफ वगैरह यहाँ मिलेगी। और SSC योद्धा पर अभी दो हज़ार चौबीस, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर प्री के लिए बहुत जल्द मैं डेली वाइज शेड्यूल शुरू करने वाला हूँ, तो वो भी मिल जाएगा आपको। चलिए, तो जब भी आपको ये मकड़ी के जाले की तरह दिखाई दे तो वन टू थ्री फोर कितने हैं इसमें, फोर कॉर्नर्स गिन लीजिए बस। तो फोर मल्टीप्लाई बाई फाइव ट्वेंटी इसका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कूच करते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, उसके बाद इस क्वेश्चन पे आइएगा। और ये क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा खतरनाक दिख रहा है, है नहीं? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से सभी लोग। क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है, चलो भाई, तो इसका आंसर क्या है? तो सबसे पहले एक बात बताइए कि सर हमें ये one two three four, one two three four, four by four का दिखाई दे रहा है कि नहीं? आप कहेंगे यस सर। चलो फोर बाई फोर से निकाल दीजिए, one square plus two square plus three square plus four square, तो कितना हो जाएगा one four nine sixteen and this is thirty. Thirty तक कोई प्रॉब्लम? आई थिंक थर्टी तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। Sixteen plus four twenty, nine one ten thirty. अच्छा, अब अंदर इसमें हमको पांच दिख रहे हैं कि नहीं? पांच इसमें, पांच इसमें, पांच इसमें, पांच इसमें और पांच इसमें, तो फाइव फाइव जा twenty five, thirty plus twenty five is nothing but fifty five, और यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर, फिफ्टी फाइव। कितने लोगों का फिफ्टी फाइव था? अच्छा, अब सेकंड को कैसे गिना जाएगा? तो सेकंड को गिनने के लिए one two three four five six और टू, सिक्स बाई टू का हमें दिखाई दे रहा है। अगर हम ये येलो वाली लाइंस हटा दें तो सिक्स बाई टू का हमें दिख रहा है, ठीक है, प्लस फाइव बाई वन, तो सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस फाइव सेवनटीन। नेक्स्ट, अब अगर हम ध्यान से देखें तो ये हमें एक फिगर बेटा फाइव वाला दिख रहा है कि नहीं? ये एक फिगर फाइव वाला दिख रहा है कि नहीं? और ऐसे पांच फिगर हैं, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव इसके, फाइव इसके, फाइव इसके, फाइव इसके और फाइव इसके, ट्वेंटी फाइव ये हो गए। बट एक कॉमन वाला भी दिख रहा है, यहाँ कॉमन है, यहाँ कॉमन है, यहाँ कॉमन है, यहाँ कॉमन है, तो प्लस 25 माइनस फोर। जब फाइव फिगर होंगे तो कॉमन कितने होंगे? चार, पहले ही मैंने आपको बताया, तो फोर माइनस कर दीजिए, तो 17 plus twenty one is our right answer and our answer is thirty eight। शाबाश, जिन लोगों का 38 था बहुत अच्छे, शाबाश, वेल डन। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ and our next question is this. Question number nine का आंसर बताइए जरा सभी लोग, इत्मीनान से गिनिएगा, प्यार से गिनिएगा, जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन, साठ सेकंड, ठीक, हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर आया किसी का? जल्दी जल्दी आंसर दो भाई, बहुत देर हो रही है, इतनी जल्दी आंसर दिए नहीं। पंद्रह, यस। तो अब इसमें कैसे गिना जाए? इस फिगर को देखेंगे, फाइव फाइव, इसमें वन टू और थ्री, तो five five ten three thirteen, fourteenth ये वाला और फिफ्टींथ ये वाला, ये बड़े वाले दो, फोर्टीन फिफ्टींथ और एक सिक्सटींथ सबसे बड़ा वाला, तो सिक्सटीन तो सबके आने ही चाहिए। Next, this one is seventeenth and this one is eighteenth, तो इसके सही जवाब जो होगा वो आपका एटीन होगा। कितना होगा बेटा? एटीन। ठीक है, क्लियर है? किसी का एटीन आया? चलिए इस फिगर का आंसर बताइए जल्दी से, इसको हम कैसे टैकल करें, इसको हम कैसे गिन सकते हैं? तो देखिए इसमें गिनने में बहुत बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सबसे पहले ये फाइव वाला हमें दिख रहा है, तो इसमें तो फाइव हो गए, ठीक है, six seven eight nine ten eleven, eleven हो गए। अब ये मिलके बेटा एक बनाएगा ट्वेल्थ एंड ये दो मिलके एक बनाएंगे थर्टींथ, तो our right answer is thirteenth. ठीक, कितने स्क्वायर हो जाएंगे यहाँ? थर्टीन। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब हम बात करते हैं रेक्टेंगल की, ठीक है। इस फिगर में मैं अगर आपसे पूछूं रेक्टेंगल कितने हैं, how many rectangles are there, तो रेक्टेंगल की सबसे पहले तो डेफिनेशन बताइए कि अपोजिट साइड्स आर इक्वल जिनकी होंगी वो रेक्टेंगल कहलाएंगे। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या स्क्वायर हमारे रेक्टेंगल होते हैं, तो आपका जवाब होगा, कई लोगों का होगा यस सर और कई लोगों का होगा नो सर। ठीक है, तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, all squares are rectangle, all squares are rectangle.
सभी वर्ग आयत होते हैं बट सभी आयत वर्ग नहीं होते हैं। तो फाइव तो इसमें स्क्वायर थे ही, plus one two three four five थे ही square, six seven eight and nine, four ऐसे हैं जो केवल रेक्टेंगल हैं, ओनली रेक्टेंगल्स हैं। तो फाइव प्लस फोर कितना हो जाएगा, नाइन। क्या आंसर आ जाएगा हमारा बेटा, नाइन। ठीक है, ऐसे नहीं काउंट करना है हमें, सिंगल सिंगल काउंट नहीं करना है, क्योंकि यहाँ अगर काउंट करने की बारी आई तो हालत खराब हो जाएगी। तो हमें कैसे काउंट करना है सर, वन टू टू, रो और कॉलम दोनों में नंबरिंग डाल दीजिए, रो को अलग जोड़ दीजिए, कॉलम को अलग जोड़ दीजिए, थ्री आया और थ्री आया, दोनों का प्रोडक्ट करा दीजिए, बस थ्री थ्री जा नाइन। यहां देखते हैं वन टू थ्री कितना होगा सम, सिक्स, वन टू थ्री कितना होगा सम, सिक्स, सिक्स मल्टीप्लाई बाई सिक्स करा दीजिए, हमारा आंसर इज थर्टी सिक्स। ठीक है, रो और कॉलम दोनों में नंबरिंग करनी है, रो को जोड़ देना है, कॉलम को जोड़ देना है और आपस में उनका प्रोडक्ट करा देना है, वही हमारा आंसर हो जाएगा। ये किस स्थिति में है, जब रो और कॉलम सेम होंगे। इफ इन एनी कंडीशन आपको कहीं ऐसा क्वेश्चन मिल जाए जहां रो और कॉलम सेम ना हो, then what we will do, आप क्या करेंगे हम लोग, कुछ नहीं, जो अभी तक हम सीख के आए वही करना है। One two three four, one two three, row का सम करिए, कॉलम का सम करिए, आपस में प्रोडक्ट करा दीजिए, बस हमारा आंसर आ जाएगा। टेन, यहां तक कितना है, सिक्स, मल्टीप्लाई करा दीजिए, टेन सिक्स जा सिक्सटी। ठीक है, ठीक है, इसका आंसर अब जल्दी से कमेंट करके बताओ आप लोग। One two three four five six two three four, जल्दी से बताओ सभी लोग। थर्टी सिक्स सिक्सटी, इसका बताइए, टेन मल्टीप्लाई यहां तक कितना होगा, पंद्रह छः इक्कीस, ट्वेंटी वन, टू हंड्रेड टेन हमारा आंसर हो जाएगा। अच्छा अब एक बात सोचो, अगर दो सौ दस रेक्टेंगल गिनने हो तब कितना टाइम लगेगा इसमें? ठीक है, क्या सिंगल सिंगल आप काउंट कर सकते हो? जीवन में नहीं। और अगर कर दिया, इतने चमत्कारी पुरुष तुम हो गए कि तुमने काउंट कर लिया, तो पेपर में यही क्वेश्चन करके आओगे अकेले और कोई नहीं करके आओगे। ठीक है, इसका आंसर बताओ जल्दी से, सभी लोग इस फिगर का आंसर बताएं। अच्छा आज की क्लास बहुत लंबी नहीं चलनी है, बस सत्रह अठारह क्वेश्चन है, खत्म। ट्रायंगल खत्म, स्क्वायर खत्म, रेक्टेंगल खत्म, यही सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। सर्कल आप लोग काउंट कर ही लोगे, क्यूब आप लोग काउंट कर ही लोगे, ये चैप्टर खत्म। ठीक, चलो बताओ इसका आंसर बताओ जल्दी से सभी लोग।
अच्छा इसमें कैसे काउंट किया जाए? अगर ये वाली लाइंस हटा दी जाएं तो नाइन पहले थे, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. पहली नजर में इसका आंसर हमें देखने को सत्रह लगेगा, बट सेवनटीन आंसर गलत है इसका। कुछ लोगों का आंसर देखो आया होगा सेवनटीन, ठीक है। पहली नजर में इसका आंसर सेवनटीन ही आता है, बट गलत है सेवनटीन। अच्छा अब एक बात सुनो, अगर हम इस एक स्क्वायर में एक लाइन बढ़ाते हैं तो कितने एक्स्ट्रा रेक्टेंगल बनेंगे वो हम काउंट कर लें पहले। इस लाइन से कितने एक्स्ट्रा रेक्टेंगल बन रहे हैं, तो वन टू, दो तो हमने गिन लिए, एक तीसरा ये कौन गिनेगा भाई, मैं तो नहीं जाऊंगा ना पेपर में तुम्हारे साथ वहां। कितने हो गए, तीन, ठीक है। तो एक लाइन से दो एक्स्ट्रा नहीं बनेंगे बेटा हमारे पास, कितने एक्स्ट्रा बनेंगे, तीन, तीन इससे, तीन इससे, तीन इससे, तीन इससे। कौन कौन से छोड़े आप लोगों ने पता है? ये वाले छोड़े हैं सभी ने, आ, ये एक, एक ये दो, एक ये तीन और एक ये चार। ये जितने जगमगा रहे हैं सब ये छोड़ दिए हैं आप लोगों ने। तो नाइन हमारे पास पहले थे, प्लस थ्री फोर जा twelve, nine two twenty one, twenty one is our right answer, ठीक है। पहली नजर में इसमें आंसर सेवनटीन आता है, ट्वेंटी वन, शाबाश। इसका आंसर बताओ। अब एक लाइन में हमने देख लिया कितने हैं, थ्री, तो अब इसमें बताओ जरा आंसर सभी लोग। तो अब आप लोग आंसर पता है क्या करोगे कि सर थ्री इसका, थ्री इसका, सिक्स इसका, सिक्स इसका और नाइन पहले, तो नाइन प्लस एटीन, नौ आठ सत्रह, ट्वेंटी सेवन आप आंसर लगा जाओगे, गलत हो जाएगा, फिर से, फिर से गलत हो जाएगा, ठीक। कैसे? क्योंकि यहां पर सिक्स रेक्टेंगल्स नहीं बनेंगे, यहां पर सिक्स से ज्यादा बनेंगे। कौन कौन से देखो जरा, one two three, single single, समझ में आ गया बराबर। फोर, दो मिला के एक बना, फाइव, दो मिला के एक बना, ठीक। अब देखना जरा ध्यान से, सिक्स्थ ये वाला और सेवेंथ ये वाला, तो एक लाइन से अब सिक्स नहीं बनेंगे बेटा, कितने बनेंगे, सेवन। देखो रुचि पटेल, राहुल पटेल का आंसर आया है ट्वेंटी सेवन, गलत है बेटा राहुल, ठीक है। तो इस लाइन से सेवन बनेंगे बेटा हमारे, कितने रेक्टेंगल बनेंगे, सेवन इसमें, सेवन इसमें, थ्री इसमें, थ्री इसमें, तो सेवन टू जा fourteen plus six twenty plus nine, twenty nine is our right answer, twenty nine, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। यस त्रिपाठी, शाबाश, वेल डन, क्या बात है, ट्वेंटी नाइन। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन है ही नहीं, मुझे बनाना पड़ेगा। चलो देखते हैं, इस फिगर में आंसर बता दो, समझ में आ जाएगा कि तुम लोग प्यार से पढ़ रहे थे अभी तक, मन लगा के पढ़ रहे थे। इस फिगर में आंसर बता दो जरा।
क्वेश्चन नंबर 17 बताओ जरा सभी लोग, क्वेश्चन नंबर 17 जल्दी से बताओ। अब इसमें आंसर गड़बड़ाओगे आप लोग, मुझे पता है इसमें आंसर गलत दोगे आप लोग, ठीक। अच्छा एक बात बताओ, इसमें पहले आंसर निकालो तब मैं बताता हूं इसको। इस फिगर में और इस फिगर में क्या अंतर है? इस फिगर और इस फिगर में क्या अंतर है? कोई डिफरेंस है इन दोनों फिगर में? नहीं। इस फिगर का आंसर आप सेकंडों में दे सकते हो, उस फिगर में टाइम लगाओगे। इस लाइन को बढ़ा के थोड़ा सा ऊपर किया, इस लाइन को, अच्छा सॉरी सॉरी शक्तिमान, ये वाली लाइन यहाँ नहीं होनी चाहिए ना, हटो तुम, ये लाइन ऐसी होनी चाहिए ना, हाँ। तो इस लाइन को हमने इधर बढ़ाया, इस लाइन को छोटा कर दिया, इस लाइन को इधर बढ़ाया, इसको छोटा कर दिया, बस। तो ये फिगर और वो फिगर सेम है हमारा। तो अब ये इसका तो आंसर हमें पता है सर, नाइन प्लस थ्री इसके थ्री इसके, तो नौ छः पंद्रह। सेम यही कंडीशन, नाइन उस वाले में है, थ्री इसके थ्री इसके, तो नौ छः पंद्रह आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा फिगर में अगर कोई फिगर रोटेट होके आ रहा है, छोटा बड़ा करके आ रहा है, तो आंसर चेंज नहीं होगा। इसका जरा आंसर बताना सभी लोग, इस फिगर का आंसर बताओ जरा। सेम यही फिगर जो है आता है, और अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करके दे दूं तो आंसर बन जाएगा तुम्हारा, विद इन सेकेंड आंसर दे सकते हो, बट इस फिगर में आंसर गलत आएगा तुम्हारा, ठीक है। अब इसमें सोचने को मजबूर हो जाओगे। अच्छा इस फिगर को अगर मैं ऐसा बना दूं तो आंसर निकालने में कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या, कोई कष्ट, कोई परेशानी? कुछ नहीं, तुरंत आंसर आएगा तुम्हारा। सर वन टू टू का क्यूब कर दीजिए एट। इसी फिगर को बेटा घुमा के रख दिया गया है, एट इसका भी आंसर है, ठीक है, एट इसका भी आंसर है। तो अब मैं जितने क्वेश्चन पहले पढ़ा चुका हूं पीछे, उनको जरा ध्यान से देखिएगा। बहुत अच्छे शिवाकांत शाबाश, उनको जरा ध्यान से देखिएगा, ऐसा तो नहीं फिगर रोटेट होके आ रहा हो या गड़बड़ा के कुछ दे रहा हो, तो आपको गड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओके सर, तो ये थी आज की क्लास, कैसी लगी आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने मित्र मित्राणियों भाई बंधुओं सबको शेयर करिएगा। और ExamFodu, एग्जाम फोड़ना है तो आ जाओ ExamFodu पर, ExamFodu ऐप डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ reasoning का।